हेलो दोस्तों आप सभी लोगों का फिर से स्वागत हैं आप देख रहे हैं सुनेल टैक पॉइंट स्टैंड फॉर्ड उनिवर्सिटी के तरफ से आप सभी लोगों को फ्री कोर्स प्रोवाइड किया जा रहा है जो कि मैंने इस वीडियो में complete detail बताया है तो इस वीडियो को सुरूश लेके end तक जरूर देखे और ऐसे ही वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हमारे YouTube चनल को सबस्काइब करें और बेल आइगन को प्रेस करना ना बुले सबसे पहले आपको ये website open करनी है जिसकी link आपको description box में मिल जाएगा Stanford University के तरफ से Code in Place 2021 का ये course आप यापर देख सकती है जो कि next class अप्रिल 19 से लेकर 28 माई तक होने वाला है जो कि सभी student इसके लिए apply कर सकती है teacher भी apply कर सकते थे लेकि अब इसका apply करने का process complete हो चुका है इसलिए आप teacher apply नहीं कर पाएंगे लेकिन जितने भी student है उस भी apply कर सकते हैं आवर goals में बताए गया है कि COVID-19 के कारण इस course को online किया गया है जो कि सभी लोग इसके लिए apply कर सकते हैं दुनिया के कोई भी student इस course को enroll कर सकता है और knowledge gather कर सकता है चाहें आपके पास experience हो या ना हो तब भी आप इस course में enroll कर सकते हैं about the course में आपको इस course के बारे में संपूर जनकारी यहां पर दी गई है जिसे कि ये course कब से start होने वाला है और कब तक ये course खतम होने वाला है वो सभी लोग apply कर सकते हैं जिनके पास कोई भी programming experience नहीं है या जिनके पास programming experience है सभी लोग apply कर सकते हैं जिने interest recording करना जिने programming language सीखना है वो सभी लोग इस course में enroll कर पाएंगे student application deadline में आपको यहां पर deadline दी गई है जो कि April 80 तक आप apply कर सकते हैं teacher भी apply कर सकते थें लेकिन उनका date खतम हो चुका है जो कि 25 मार्ज तक की था आप यहां पर देख सकते हैं इस course के बारे में बताए गई है कि इस course में आपको क्या-क्या सिखाए जाएगा जिसे कि python programming language आपको सिखाए जाएगे computer programming language आपको सिखाए जाएगा इस course के लिए और इस course में चार assessment आपको देने होंगे और साथी इनके big community है यानि कि अगर कुछ सवाल पूछने हैं तो आप इनके committee में जाकर अपना सवाल पूछ सकते हैं और अपना solution गेकाल सकते हैं way to get involved में आपको दो option दिये गे हैं as a student और as a teacher तो as a student आप apply करेंगे हैं कितने टीचरों ने enroll किया है इस्टूडेंट जादे तर enroll किये हैं जो कि हर एक country के student ओने apply किया है जो कि इंडिया में सबसे ज़्यादा लोगों ने भी apply किया है तो आप भी यहां से apply कर सकते हैं आप इनका analyze देख सकते हैं कि कितने age group के लोगों ने apply किया है मेल या female किसने ज़्यादा apply किया है उनकी जनकारी आपको आपर दी गई है apply करने के लिए आपको way to get involved पर आ जाना है apply to be a student पे क्लिक करने के बाद आपको अपना email id टाइप कर देना है उसके बाद remind में पे क्लिक करती ही आपको remind किया जाएगा जिस दिन भी यह course start होगा उससे पहले आपको remind की जाएगी और आपको link भी दिया जाएगा enroll होने के लिए तो इस वीडियो में बस इतना ही जल्दी से आप सभी लोग enroll करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी share करें ताकि वो भी इन courses में enroll कर पाए तो इस वीडियो में बस इतना ही उम्मेद करता हूँ आपको यह information पसंद आया हो अगर ऐसे ही free courses और free certificate की जानकारी सबसे प बुलें सु कीप वाचिंग सुनेर टेक्ट पॉइंट